जय जय श्री राम। सिंह राशि के दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का एक बार फिर से आपके ही यूट्यूब चैनल में। मैं हूं आचार्य के तिवारी। दोस्तों, गुरुवार 5 दिसंबर का राशिफल कैसा रहेगा आइए जानते हैं। उससे पहले बात करते हैं आज के पंचांग के बारे में। आज गुरुवार 5 दिसंबर 2024, मार्गशीर्ष शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि, विक्रमी संवत 2081। आज का सूर्योदय सुबह 7 बजे होगा तो यहाँ आज का सूर्यास्त पाँच बज के चौबीस मिनट पर होगा। आज के दिन चंद्रमा पूरे दिन मकर राशि में गोचर करेंगे। आज जिन बच्चों का जन्म होगा उनकी राशि मकर होगी। बात करते हैं आज के मुहूर्तों की, तो ब्रह्म मुहूर्त रहेगा पाँच बज के ग्यारह मिनट से सुबह छः बज के पाँच मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त रहेगा ग्यारह बज के इक्यावन मिनट से बारह बज के तैंतीस मिनट तक। आज के दिन अमृतकाल का समय रहेगा दस बज के उनसठ मिनट सुबह से दोपहर बाद बारह बज के छत्तीस मिनट तक। आज रवि योग बना हुआ है सात बजे सुबह से लेकर शाम पाँच बज के छब्बीस मिनट तक। तो ये थे आज के शुभ मुहूर्त। इन शुभ मुहूर्तों में आप कोई भी शुभ कार्य आरंभ कर सकते हैं। आज का राहु काल का समय रहेगा एक बज के तीस मिनट दोपहर बाद से दो बज के अड़तालीस मिनट तक। राहु काल के समय किसी भी शुभ और अच्छे कार्यों की शुरुआत नहीं की जाती है। अब आइए बात करते हैं आपके राशिफल के बारे में। तो सिंह राशि के दोस्तों, आज के दिन चंद्रमा आपके छठे भाव में गोचर कर रहे हैं, इसलिए आज आपको थोड़ा सावधान और सतर्क रहना होगा। स्वास्थ्य संबंधी कुछ अधिक परेशानी देखने को मिल सकती है। आपको भले ना हो लेकिन आपके घर वालों में से किसी को हो सकती है। आज सिर्फ बैठने के बजाय कुछ ऐसा करें जिससे आपकी आमदनी और भी ज़्यादा बढ़ सके। लगातार डांट फटकार बच्चे का व्यवहार बिगाड़ सकता है। समय की मांग है कि धैर्य से काम लिया जाए और बच्चों को थोड़ी आज़ादी भी दी जाए। आज के दिन दूसरों के लिए बुरी नियत रखना मानसिक तनाव को जन्म दे सकता है। ऐसे विचारों से बचें क्योंकि ये समय की बर्बादी है और आपकी क्षमताओं को खत्म कर देते हैं। आर्थिक स्थिति तंग होने के कारण कोई महत्वपूर्ण कार्य बीच में ही रुक सकता है। बच्चों से बात करने और काम करने में आपको कुछ दिक्कत महसूस होगी। साथ ही आज आप बहुत दिन बहुत बहुत ही अच्छा दिन और शानदार कहा जा सकता है। आपका स्वास्थ्य में थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है लेकिन चिंता वाली बात नहीं रहेगी। इस दिन आप जो भी काम शुरू करेंगे उसमें आपको सफलता जरूर मिलेगी। साथ ही आज के दिन पुराने मित्रों से मुलाकात हो सकती है। आप उनके साथ कहीं घूमने के लिए भी जा सकते हैं। सिंह राशि के दोस्तों, आज के दिन आपके लिए बहुत कुछ सकारात्मक रहने वाला है। भविष्य की योजनाओं के लिए आपको नए संपर्क बनाने होंगे। वो आपके करियर की प्रगति में बहुत मददगार साबित होंगे। आपके नज़रिए में छोटा सा बदलाव आपके मन में एक सकारात्मक बदलाव लाने का प्रयास करेगा। आज आपके रुके हुए काम बहुत ही जल्द पूरे होने पूरे होते चले जाएंगे। आने वाला समय आपके लिए जीवन बदलने वाला समय साबित होगा। आप जो भी काम शुरू करेंगे उसमें आपको सफलता जरूर मिलेगी। स्वास्थ्य के मामले में जोश और उत्साह बना रहेगा। आस्था और आध्यात्म में वृद्धि होगी। जो लोग कोर्ट कचहरी के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं उनका दिन आज अच्छा कहा जा सकता है। आज आपको अपनी वाणी पर थोड़ा सा नियंत्रण जरूर रखना होगा। आज आपका नया काम आपको अच्छा लाभ देने वाला साबित होगा। आप कुछ नया करने की सोचेंगे जिसमें माता-पिता का भी आपको सहयोग मिलेगा। इसके साथ ही आपके विचारों का सम्मान होगा।
अब व्यापार में वृद्धि होगी, अचानक लाभ मिलने के योग बन रहे हैं। नवविवाहित जोड़े एक दूसरे के साथ अच्छा समय बिताने का प्रयास कर सकते हैं। सिंह राशि के दोस्तों, आज का दिन ऐसी चीज़ों को खरीदने के लिए अच्छा है जिनकी कीमत आगे चलकर बढ़ सकती है। साथ ही आज के दिन मित्रों से भी साथ मिलेगा, लेकिन जीवन साथी से किसी छोटी सी बात पर अनबन घर की शांति को भी भंग कर सकती है। इस बात का भी आपको ध्यान रखना होगा। आज आपका दिन लगभग सकारात्मक रहेगा, आपका स्वास्थ्य ठीक ठाक रहेगा। नए बिजनेस के लिए घर में चर्चा और विचार विमर्श हो सकता है। अपने आप में बदलाव लाने के लिए आज का दिन अच्छा है। आगे बढ़ने के लिए आप एक नई योजना भी बना सकते हैं। जीवन में बेहतरीन चीज़ों को महसूस करने के लिए अपने दिल और दिमाग के दरवाजे खोलें और चिंता को छोड़ना इसकी ओर पहला कदम होगा। अपने खर्चों पर काबू रखें और आज फिजूल खर्ची से बचें। दोस्तों के साथ कुछ कुछ करते समय अपनी रुचियों को नज़रअंदाज ना करें। हो सकता है कि वो आपकी ज़रूरतों को ज़्यादा गंभीरता से ना ले ना ले रहे हों। आज आप खूब पैसा कमा सकते हैं, लेकिन ऐसे मौके को अपने हाथ से जाने ना दें। अपनी योजनाओं पर भरोसा करें। आज किसी से विवाद होने की संभावना भी बन रही है। आर्थिक मामलों या लेन देन में सावधानी बरतनी होगी। परिजनों के साथ छोटा मोटा मनमुटाव भी देखने को मिल सकता है। तो सिंह राशि के दोस्तों, ये था आज आपका राशिफल। कल फिर से एक नए राशिफल के साथ हम आपके साथ होंगे। जय श्री राम।